दोस्तों नमस्कार, मैं Ajay Kumar Verma S N B C. तो आज के वीडियो में दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में भी देखा होगा, और मैं आप लोग को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि कभी भी अपनी केयरिंग हटाइए नहीं फार्म से। होता क्या है दोस्तों कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए दिन में वो अपना ऐसा करते हैं कि एक बार पानी दाना लगा के फिर फार्म से चले गए, और फार्म से चले गए दोस्तों, अब फार्म पे क्या हो जाए कोई भरोसा नहीं होता है। जैसे मान लीजिए कि चलिए आपकी जाली वाली अच्छी है, यानी जाली अच्छी है, पर्दा अच्छा है तो चलिए ठीक है, लेकिन गर्मी के मौसम में दोस्तों ख़ास करके हमने देखा है कि जो बाहरी जीव होते हैं उनसे उतनी दिक्कत तो नहीं होती है फ़िलहाल बर्ड को, लेकिन दोस्तों यदि आपके फार्म के अंदर यानी जो आपका चूजा है दोस्तों, चूजा अगर छोटा है या बड़ा है या जैसा भी है, तो होता क्या है कि मान लीजिए वो द, जो आपका पानी वाला पाइप होता है, पानी का पाइप निकल गया और आप चले गए हैं पाँच घंटे के लिए फार्म पे नहीं है। अब मान लीजिए कि पाइप निकल जाए और सारा पानी निकल जाए और पानी नहीं रहेगा, आपको लगेगा कि हमने तो टंकी फुल कर दिया था तो हमारे फार्म में तो पानी होगा ही, लेकिन अगर कहीं पानी निकल जाता है दोस्तों और पानी निकलने के बाद में आपका मुर्गा इतनी भयानक गर्मी में यदि पानी एक घंटे भी नहीं पाएगा तो इतनी भयानक मोर्टेलिटी हो जाती है दोस्तों, बहुत सारे बर्ड आपके सूख सूख जाएंगे। और दूसरी चीज़ दोस्तों, बहुत ही खूंखार तरीके से मोर्टेलिटी हो जाती है। अभी आज मैं एक फार्म पे गया था दोस्तों, जिनके यहाँ पे ऐसा ही कुछ हुआ है घटना। वो उनको किसी काम से बाहर जाना था, तो उन्होंने क्या किया कि सुबह के टाइम में ही सारा काम ख़त्म कर लिया और काम ख़त्म करने के बाद में फिर वो ऐसा किए कि जब काम ख़त्म हो गया तो वो फिर निकल गए फार्म से, बंद करके पानी वानी भर के, और फिर इसके बाद में निकल गए। निकल तो गए दोस्तों, लेकिन जैसे ही हमें लग रहा है कि वो जैसे ही फार्म के बाहर निकले कि अचानक बर्ड, क्योंकि था बड़े मतलब 1200 ग्राम में था, तो जैसे ही वो बाहर निकले, हुआ अचानक ये कि धड़ाक से पाइप निकल गया कहीं। पाइप निकलने के बाद में दोस्तों पूरा पानी निकल गया बाहर। अब जब पानी गिर गया तो होगा क्या कि अब मुर्गा हो गया उनका प्यासा।
बहुत ही तगड़े से मुर्गा मतलब प्यासा हो गया और पानी होने अच्छा देखिए एक चीज़ और है दोस्तों कि आपका जहाँ पे फार्म होता है ना, वहाँ पे यदि आपको लोग लाइक करते हैं तो ठीक है, नहीं तो जल्दी कोई आपके फार्म के साइड में जाता नहीं, क्योंकि फार्म अक्सर दोस्तों हल्का सा बदबू आता है उससे, अगर आपकी मैनेज आपका मैनेजमेंट नहीं सही रहता है तो बदबू आता है और फार्म साइड में कोई जाता नहीं है। आपको लोगों को तो दूर से देख लेते हैं लोग कि भाई चलो हाँ ठीक है, लेकिन जो पानी का पाइप होता है दोस्तों उसको कोई बाहरी आदमी यदि देखता है तो उसको इतना आइडिया नहीं लगता है। हाँ वो अलग की बात है कि अगर कहीं पानी जब ज़मीन पे ज़्यादा गिर जाता है उस टाइम पे ये सोचा जा सकता है कि हाँ चलो एक बार ऐसा हो क्या हो गया जिसकी वजह से इनके फार्म में इतना ज़्यादा पानी भर गया। लेकिन अगर कहीं दूर से कोई देखता है और पानी निकल रहा है धीरे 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 करके पूरा पानी जो है, और बूसी के ऊपर जब पानी गिरता है दोस्तों ना, तो अंदर ही छुपा रहता है पानी, आपके फार्म के अंदर ही रहेगा, वो ज़्यादा दिखाई भी नहीं देता है। तो ऐसे ही कुछ इनके यहाँ भी हुआ। और दिन के सुबह में ही जैसे ही ये 10-11 बजे निकले फार्म से, तभी इनके फार्म में ऐसा हो गया, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा मोर्टेलिटी हो गई दोस्तों। मान के चले कि इनका जो बना बनाया खेला था वो पूरी तरीके से ख़राब हो गया। क्योंकि अब मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे अगर आपका मुर्गा बड़ा हो जाए, यानी साइज में आ जाए, और साइज में मुर्गा आने के बाद में यदि आपके यहाँ हंड्रेड भी मोर्टेलिटी भी हो जाती है तो आपकी बुक बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है। यदि आपके यहाँ एक दिन में 500 के करीब में मोर्टेलिटी हो जाए तब क्या होगा। इनके यहाँ जो चूजे थे दोस्तों ये 3260 चूजे आए थे और 3260 चूजे में इनके यहाँ पे अभी तक जो मोर्टेलिटी हुई थी वो मात्र छियानवे की मोर्टेलिटी हुई थी। और आज दोस्तों अचानक से देखते ही देखते इनके यहाँ जब ये फार्म पे लौटे तब तक इनके सारे जो बर्ड थे वो ढीले पड़ चुके थे, यानी पानी ना पाने की वजह से वो एक जगह पे बैठ करके और फिर वो एकदम लूज हो गए थे। लूज टाइप से जैसे बर्ड हो जाते हैं ना, बिना पानी नहीं मिलता है तो लूज हो जाते हैं, इस तरह से हो गया। और पानी के कमी की वजह से बहुत सारे तो मर भी गए, 500 के करीब में मर गए। तो ऐसी गलती आप लोग कभी भी ना करें दोस्तों।
अक्सर जिनकी जाली वगैरह कमज़ोर होता है वो भी फार्म छोड़ के ना जाएं कभी, क्योंकि आप देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे ख़तरनाक कुत्ते कुत्ते होते हैं जो वो क्या करते हैं कि आप जब देखते हैं फार्म के अंदर अगर कोई है तो वो नहीं टच करेंगे, लेकिन अगर फार्म के अंदर कोई बंदा नहीं है आपका तो क्या करेंगे, जाली को दांत से दबा दबा के दबा दबा के फिर तोड़ते हैं और जाली जैसी टूटती है फिर वो अंदर एंट्री मारते हैं। अंदर एंट्री मारने के बाद में दोस्तों जब कभी कुत्ता आएगा तो ऐसा नहीं कि आपका एक मुर्गा लेके वो भाग जाए। वो ऐसा कब करता है, जब आप फार्म के अंदर होंगे या आसपास होंगे तो वो डर से एक ही उठाएगा और एक या दो, एक दो पकड़ेगा, इसके बाद में एक लेके और वो फिर निकल जाएगा <clears throat> ताकि उसको आपसे डर रहता है। लेकिन दोस्तों यदि कहीं ऐसा अगर होता है कि आप नहीं हैं फार्म पे तो कुत्ता क्या करता है, इधर से उधर दौड़ता है, खूब काटता है, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा मोर्टेलिटी कर देता है। ऐसे ही बिल्ली है दोस्तों, बिल्ली भी जब मुर्गा बड़ा हो जाता है या छोटे पे ही देखा गया है, बहुत बार हमने देखा है इस चीज़ को कि बिल्ली घुसती है ना तो वो ऐसे पकड़ के मुर्गे को, ऐसे छोटा चिक्स रहेगा तो दबा के छोड़ देगी, दबा के छोड़ देगी, दबा के छोड़ देगी। इससे होता क्या है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो जाता है। आप ना गर्मी के मौसम में हो या ठंडी के मौसम में हो, कभी भी हो, अपने फार्म को अकेला कभी ना छोड़ें। वहाँ पे एक ना एक बंदा बैठा के रखें। इससे आपके फार्म में बहुत सारी चीज़ों का बहुत सारी चीज़ों के लिए सुविधा रहेगी। अगर कहीं पानी का पाइप निकलता है या कोई भी दिक्कत आती है तो वो बंदा कम से कम आपके फार्म में देखेगा, इसके बाद आपको कॉल तो कर सकता है। अब अगर कोई रहेगा ही नहीं तब तो जो चाहिए वो हो जाएगा। दोस्तों मैंने अपने लाइफ में जब से मैंने मुर्गा पालन में मैं एंट्री किया हूँ तब से मैं देख रहा हूँ इस प्रकार की कई सारी ऐसी घटनाएं हैं जो अक्सर फार्मों में हो जाया करती हैं। अभी पिछले साल की बात है दोस्तों, एक मेरे दोस्त बहुत ही क्लोज फ्रेंड हैं, उनका वीडियो भी अपलोड मैंने किया था, डॉक्टर साहब हैं। वो डॉक्टर साहब के फार्म पे भी ऐसे ही हुआ था, उनके यहाँ भी लगभग तीन सौ नब्बे उब्बे की मोर्टेलिटी हुई थी सिर्फ पानी की वजह से। दो उनका जो पाइप निकला था वो लगभग मान के चले वही डेढ़ से दो के बीच में निकला था और सात बजते बजते उनके यहाँ पे उस दिन तीन सौ हुई और रात मतलब जब निकाल लिए मोर्टेलिटी उसके बाद में लगभग सत्तर अस्सी नब्बे मोर्टेलिटी तब और निकली थी। तो इस तरह से बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो जाता है। आप लोग हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिए कि कभी भी ज़्यादा देर अगर मुर्गा दाना खा के और पानी नहीं पाएगा दोस्तों तो उसके मरने में देर नहीं लगता है, बहुत ही फास्ट मरता है और मरेगा नहीं तो वो लूज हो जाता है।
अगर कभी ऐसी दिक्कत आती है दोस्तों और आप लोग देख लेते हैं तो मैं आपको एक उपाय बताऊंगा जो आप लोगों को करना होगा। अगर कहीं ऐसा होता है तो आप क्या करिए, जो मोर्टेलिटी हो जाए उसको तो निकाल दीजिए, लेकिन जो बचता है दोस्तों उसको ना खूब अच्छे से पानी में भिगो दीजिए। पानी में भिगो भिगो के और रख दीजिएगा थोड़ी देर के लिए, फ़ैन चालू कर दीजिए। तो इससे हमने देखा है दोस्तों कि कभी-कभी बच जाते हैं आपके मुर्गे, जो है सुरक्षित रह जाते हैं। अगर जो मरने वाला होता है, जैसे आपको लगेगा ये तो लूज हो गया अब इसको छोड़ दो, लेकिन अगर उसको इस तरह से ट्रीटमेंट किया जाए तो बच जाता है। इसके बाद तुरंत दोस्तों आप लोगों को पैरासीटामोल दे देना चाहिए अपने बर्ड को। ये इस प्रकार से आप अगर आप काम करोगे दोस्तों तो बचा सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आप लोग कभी भी ऐसी घटनाओं का शिकार ना हो। धन्यवाद।